हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो में हम ये जानेंगे कि कोई भी वह संख्या जिसके अंत में यानी जिसका इकाई अंक या फिर यूनिट डिजिट पाँच आता हो, उसका स्क्वायर निकालने की क्या ट्रिक रहने वाली है। तो अगर आपसे कोई छोटी मोटी संख्या का स्क्वायर पूछता है, जैसे आपसे कोई जिसका यूनिट डिजिट पाँच है, जैसे हम सबसे पहले पाँच को ही लेते हैं, तो आप आसानी से बता देते हो कि भैया इसका जो स्क्वायर है वो पच्चीस होगा। लेकिन अगर कोई व्यक्ति आपसे पूछता है कि वो पंद्रह का स्क्वायर, तो आप लोगों को एक बात तो ध्यान रखना है, जिसका भी इकाई अंक पाँच होता है इसके यूनिट डिजिट में इसका स्क्वायर हम जब निकालते हैं तो एक चीज़ कॉमन होती है कि लास्ट में इसके ट्वेंटी फाइव यानी पच्चीस तो आएगा ही आएगा। जिसके भी इकाई अंक यूनिट डिजिट पाँच आता है उसका जो स्क्वायर है वो पच्चीस तो लास्ट में आएगा ही आएगा। लेकिन आप लोगों को क्या देखना है, आप लोगों को यहाँ देखना है कि उसके जो इकाई अंक के आगे क्या लिखा हुआ है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है एक, तो यहाँ पर इसका स्क्वायर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसके ही अगले नंबर से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टू वन ज़ा टू, तो इसके आगे क्या आ जाएगा टू। अगर आप लोगों को ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर निकालना हो तो आप सभी को पता है लास्ट में फाइव आ रहा है तो ट्वेंटी फाइव तो लास्ट में ज़रूर आएगा, बट इससे पहले आपको ये ज़रूर ध्यान देना है कि क्या लिखा हुआ है। जैसे ये टू लिखा हुआ है तो आपको क्या करना है, आपको अगले डिजिट से मल्टीप्लाई करनी है। टू और थ्री से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा सिक्स। इसी तरीके से अगले क्रम में लेते हैं हम, अगला नंबर लेते हैं थ्री फाइव थर्टी फाइव। तो यहाँ पर आप सबको पता है इसका जो यूनिट डिजिट है वो ट्वेंटी फाइव तो स्क्वायर में ज़रूर आने वाला है। और यहाँ पर नेक्स्ट नंबर आप लोगों के लिए क्या दिया हुआ है, आप लोगों के लिए थ्री दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे इसके नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो आपको यहाँ पर ट्वेल्व लिख देना है। ठीक इसी तरीके से अगर आपको ये वीडियो और आपको ट्रिक काम की लगी हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियोस आप लोगों को मिलती रहेगी जो कि आप लोगों का ज्ञान इसी तरीके से बढ़ाती रहेगी। और ये ना केवल सिर्फ इस छोटे से फॉर्मेट के लिए है, अगर आप लोग किसी बड़ी अंक की संख्या का भी स्क्वायर निकाल रहे हैं तो भी आप लोग इसी तरीके से इसको निकालेंगे। जैसे मैं आप लोगों को अगर कुछ संख्याओं के स्क्वायर निकाल के दिखा दूं तो आप लोगों को अच्छा लगेगा और आप लोग आसानी से समझ भी जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक और नंबर ले रहा हूँ आपके सामने सेवेंटी फाइव। अगर आपको दिख रहा है यहाँ पर लास्ट इसका जो यूनिट डिजिट है वो क्या है, ये दिया हुआ है फाइव, तो यहाँ पर आपको ट्वेंटी फाइव तो लाना ही लाना है। और अगला नंबर आपका क्या है सेवन, तो आपको क्या करना है सेवन और अगले नंबर की मल्टीप्लाई करनी है, जैसे एट, सेवन और एट की मल्टीप्लाई होगी तो क्या आएगा फिफ्टी सिक्स। तो ये आई होप आपको ये ट्रिक बहुत अच्छी लगी होगी और आप इसे अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर भी ज़रूर करेंगे और इसी प्रकार की वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। चलिए गाइस, मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।